प्यारे बच्चों, आज जिस कवयित्री के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं, उनका नाम है निर्मला पुतुल। निर्मला पुतुल अहिंदी भाषी क्षेत्र की कवयित्री हैं। इनकी कविता का अनुवाद कर इसे आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा बनाया गया। कविता विशेष है, समसामयिक मुद्दे पर आधारित है, इसलिए एक अहिंदी भाषी क्षेत्र के कविता को आपके पाठ्यक्रम में शामिल किया गया। चलिए बढ़ते हैं कविता की ओर। बटोर पृथ्वी की पूरी ऊर्जा उठेगा धीरे धीरे ज़मीन से, ज़मीन पर गिरा आदमी और अपने लड़खड़ाते कदमों से नापते दूरियाँ। पहुँच जाएगा वहाँ जहाँ उस जैसे तमाम आदमियों पर बहस चल रही होगी। नगाड़े की तरह बजते हैं शब्द। यह इनकी पुस्तक है जिससे ये पंक्तियाँ ली गई हैं। निर्मला पुतुल, जन्म सन 1972, दुमका, झारखंड। झारखंड वह राज्य जो बिहार से अलग हुआ और नवीन राज्य के रूप में स्थापित हुआ है। प्रमुख रचनाएँ अच्छा झारखंड की राजधानी रांची, जिसे हमारे बहुत, कह सकते हैं, बड़े क्रिकेटर एम एस धोनी इस जगह से संबंधित हैं। झारखंड वही जगह है। प्रमुख रचनाएँ नगाड़े की तरह बजते शब्द, अपने घर की तलाश में। निर्मला पुतुल का जन्म एक आदिवासी परिवार में हुआ। झारखंड विशेष तौर पर आदिवासी समाज के लिए ही जाना जाता है। शेड्यूल्ड ट्राइब सबसे ज़्यादा है यहाँ। इनका आरंभिक जीवन बहुत संघर्ष में बीता। घर में शिक्षा का माहौल था, मतलब पिता और चाचा दोनों ही शिक्षक थे। उसके बावजूद रोटी की समस्या, अर्थात इतनी ज़्यादा तंगहाली थी कि जीवन यापन करने के लिए भोजन भी मुहैया नहीं हो पा रहा था। जूझने के कारण अनियमित अध्ययन, जो नियमित अध्ययन था, जो रेगुलर स्टडीज़ थी उनकी, वह बाधित हुआ। नर्स बनने पर ये सारे आर्थिक मतलब पैसे की तंगी ख़त्म हो जाएगी, यह सोचकर उन्होंने नर्सिंग में डिप्लोमा किया और काफ़ी समय बाद इग्नू से इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी से स्नातक की डिग्री भी इन्होंने प्राप्त की। स्नातक मतलब ग्रेजुएशन। संथाली समाज और उसके रागबोध से गहरा जुड़ाव पहले से था। व्यक्ति जिस जगह, जिस कह सकते हैं स्टेट से जुड़ा होता है, जो उसका जन्म स्थान होता है, उसका, उससे उसका अलग ही प्रेम होता है। वही निर्मला जी का रहा अपनी जगह से। जब नर्सिंग की शिक्षा के समय वह बाहर निकली, मतलब झारखंड से बाहर निकली, तब उनका बाहर की दुनिया से परिचय हुआ। दोनों समाजों की क्रिया प्रतिक्रिया से वह बोध विकसित हुआ। दोनों समाज मतलब एक शहरी समाज और एक ग्रामीण समाज, इन दोनों को उन्होंने देखा, जांचा, परखा, उससे एक नई सोच उत्पन्न हुई जिससे वह अपने परिवेश की वास्तविक स्थिति को समझने में सफल हो सकी। वह सफल हो सकी कि इतने मेहनत के बावजूद भी आर्थिक तंगी से संथाली समाज क्यों जूझता है, क्यों वह इतना पिछड़ा हुआ है, यह सभी समस्याएँ उन्हें उसका उत्तर मानो उन्हें मिला। उन्होंने आदिवासी समाज की विसंगतियों को तनलीनता से उकेरा है, बहुत ही गहराई से हर एक चीज़ का अध्ययन किया है और उसके बाद उसे बताने का प्रयास किया। कड़ी मेहनत के बावजूद खराब दशा, कुरीतियों के कारण बिगड़ती पीढ़ी, थोड़े लाभ के लिए बड़े समझौते। क्या क्या बताया उन्होंने? उन्होंने बताया कि इतनी मेहनत करता है आदिवासी समाज, उसके बाद भी उनकी दशा में कोई अंतर नहीं। कुरीतियाँ इतनी हैं जिसके कारण जो युवा पीढ़ी है वह बिगड़ती जा रही है। थोड़े थोड़े लाभ के लिए वह बहुत बड़े समझौते करते हैं जिसका कह सकते हैं खामियाजा भविष्य में भुगतना पड़ता है। पुरुष वर्चस्व है, पुरुषों का आधिपत्य है। स्वार्थ के लिए पर्यावरण की हानि, अपने स्वार्थ के लिए, छोटे छोटे स्वार्थ के लिए पर्यावरण पर्यावरण को कह सकते हैं हानि पहुंचाते हैं। शिक्षित समाज का दिक्कुओं और व्यवसायियों के हाथों की कठपुतली बनना आदि वे स्थितियाँ हैं जो पुतुल की कविताओं के मूल में हैं, केंद्र में हैं। वे क्या कहती हैं? आदिवासी जीवन के अनछुए पहलू जिनको सब लोग नहीं जानते, उनको बताने का प्रयास करती हैं। वे कहते हैं आदिवासी समाज जो है बहुत कलात्मक होता है, मतलब उनमें क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा होती है।
और संथाली समाज की जो सकारात्मक और नकारात्मक इन दोनों ही पहलुओं को बहुत ही बेखौफ तरीके से, बेबाकी के साथ वह सामने रखती हैं। संथाली समाज में जहाँ एक और क्या है, सादगी है, भोलापन है, प्रकृति के साथ एक जुड़ाव है और कठोर परिश्रम करने की क्षमता जैसे सकारात्मक तत्व जहाँ उनमें हैं मौजूद, वहीं क्या और गलत चीज़ें क्या हैं उनमें? अशिक्षा, कुरीतियाँ और शराब की ओर लगातार बढ़ता उनका झुकाव भी है। आओ मिलकर बचाएँ। ये जो कविता आपके पाठ्यक्रम में है, उससे वो क्या बताती हैं? कविता दोनों पक्षों का यथार्थ चित्रण है, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव जो उनकी क्वालिटीज़ हैं, जो उनके गुण अवगुण हैं, मतलब संथाली समाज की, उसका बताया गया है। बेहतर संदर्भ में, बेहतर मतलब बहुत एक विशाल संदर्भ में अगर हम देखें तो कविता समाज के उन चीज़ों को बचाने की बात करती है जिनका होना स्वस्थ सामाजिक प्राकृतिक परिवेश के लिए अत्यंत आवश्यक है। प्रकृति के विनाश और विस्थापन के कारण आज जो आदिवासी समाज है वह संकट में है। कविता उस संकट से उबरने की बात करती है। जो कविता का मूल स्वर है, संथाली भाषा से रूपांतरण किन्होंने किया? अशोक सिंह ने किया। ठीक है बच्चे, आज हमने परिचय पढ़ा और एक ब्रीफ, एक कह सकते हैं संक्षिप्त परिचय भी पढ़ लिया हमने कवित्री के साथ साथ कविता का। कविता में क्या है, कविता का मूल भाव क्या है, ये सब हम जान गए हैं। अगले वीडियो लेसन में हम कविता को पढ़ेंगे, उस पर चर्चा करेंगे।